तो Kartik Academy में आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्रैक्टिस सेट 43 की। किसकी? प्रैक्टिस सेट 43 के विषय में आज हम बात करेंगे। तो आइए प्रैक्टिस सेट 43 के विषय में आज हम बात करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न हमारा क्या है? तो आज का हमारा पहला प्रश्न क्या है? art शब्द, art शब्द का प्रयोग किस शताब्दी में हुआ है? art शब्द का प्रयोग किस शताब्दी में हुआ है? तो ये किस शताब्दी में हुआ है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर जो कि सी, तेरहवीं शताब्दी में, तेरहवीं शताब्दी में हुआ है। तो कला के विषय में थोड़ी बहुत आज हम बात करते हैं। देखिए, सामान्य परिचय क्या है इसका कि सामान्य रूप से कुशलतापूर्वक किया गया कोई भी कार्य कला कहा जाता है। क्या है? कोई भी कार्य आप करिए कला कहा जाता है। जैसे, जैसे मैं मूर्ति बनाना, क्या मूर्ति बनाना, चित्र बनाना, भवन बनाना या मंदिर बनाना, गीत गाना और काव्य रचना, ये सब क्या है? ये सभी एक कला है। यहाँ पे देखिए ये क्या हुआ है कि कुशलतापूर्वक शब्द अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि गीत गाना कला तभी माना जाएगा जब गीत सुमधुर और लय तान के मध्य गाया जाए। ठीक, अब बात करते हैं कला का प्रधान गुण क्या है। तो कला का जो प्रधान गुण है वो है अभिव्यक्ति। क्या? अभिव्यक्ति। कला ही है जो मानव मन को सुंदर व प्रांजल बनाता है। क्या है? प्रांजल व सुंदर बनाता है मानव मन को कला ही। अगर कला के अर्थ की बात की जाए तो कला क्या है? संस्कृत भाषा का शब्द है। किसका? संस्कृत भाषा का शब्द है कला। कला शब्द की उत्पत्ति कल धातु से मानी जाती है। किससे? कल धातु से मानी जाती है, जिसका अर्थ है सुंदर, मधुर, कोमल या सुख लाने वाला, या सुख लाने वाला। कुछ विद्वान जो हैं इसकी उस उत्पत्ति जो कि कण धातु से भी मानते हैं। किससे? कण धातु से भी मानते हैं, जिसका अर्थ है, जिसका अर्थ है प्रसन्न करना अथवा मस्त करना। तो मस्त करना। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, काव्य कला का आधार क्या है? काव्य कला का आधार क्या है? तो सही ऑप्शन क्या है? ये है ऑप्शन नंबर सी, शब्द और अर्थ। क्या है? शब्द और अर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, हीगल ने सर्वश्रेष्ठ किस काल को माना है? हीगल ने सर्वश्रेष्ठ किस काल को माना है? तो ये किस काल को माना है? तो इसका सही ऑप्शन है जो कि संगीत काल। क्या है? ऑप्शन नंबर सी जो कि संगीत काल है। देखिए कला का वर्गीकरण जो कि दो प्रकार से हुआ है। कितने? दो प्रकार से हुआ है। कौन कौन सा? ललित कला और उपयोगी कला। क्या है? ललित कला और उपयोगी कला। अगर बात करें ललित कला की, तो ललित कला में क्या है कि जिनमें मनोभाव की अभिव्यक्ति होती है वो क्या है? ललित कला है। क्या है? जिनमें मनोभाव की अभिव्यक्ति होती है क्या है? वो ललित कला है। बात करते हैं ललित कला मुख्य रूप से कितनी प्रकार की होती हैं, तो मुख्य रूप से कितने प्रकार की होती हैं? तो ललित कला पांच प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है? तो पांच प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी है? तो संगीत, काव्य, चित्र, मूर्ति और स्थापत्य। कौन कौन सा? संगीत, काव्य, चित्र, मूर्ति और स्थापत्य। बात होती है कि क-, हीगल के कला का वर्गीकरण किस नाम से जाना जाता है, तो ये है Hegelian classification of fine arts. किसको? Hegelian classification of fine art. अगर बात करते हैं कि हीगल ने किस कला को, किस कला को सर्वश्रेष्ठ कला मानते हैं, तो ये किस कला को सर्वश्रेष्ठ कला मानते हैं? तो ये काव्य कला को मानते हैं। देखिए किस काल की बात कर रहा है, कला की बात नहीं कर रहा है क्वेश्चन, काल की बात कर रहा है। तो ये संगीत कला, ये किस कला को अगर सर्वश्रेष्ठ की बात करते हैं तो ये ऑप्शन हीगल के मौ-, हीगल के अनुसार ऑप्शन नंबर बी काव्य कला को ही सर्वश्रेष्ठ कला मानते हैं। और बात होती है कि निम्न कला किसे मानते हैं, तो ये वास्तुकला को निम्न कला मानते हैं। किसे? वास्तुकला को निम्न कला मानते हैं। क्योंकि क्वेश्चन में थोड़ी त्रुटि है कि हीगल ने सर्वश्रेष्ठ किस काल को माना है, तो काल नहीं किस कला को माना है, तो किस कला को माना है, तो ये ऑप्शन नंबर बी काव्य कला को माना है। तो बात हो गई हीगल ने वास्तुकला को निम्न कला के मानते हैं। फिर कलाओं की विशिष्टता के अनुसार हीगल ने इसे किस क्रम में रखा है, तो आइए क्रम की बात करते हैं। तो इनकी क्रम है पांचों की काव्य कला, संगीत कला, चित्रकला, मूर्ति कला और वास्तुकला। क्या है? काव्य कला, संगीत कला दूसरे स्थान पे आती है, फिर तीसरे स्थान पे चित्रकला को मानते हैं, चौथे पे मूर्ति कला को, पांचवें पे स्थापत्य कला कहिए या वास्तुकला कहिए, इसको मानते हैं। फिर बात होती है कि उपयोगी कला किसे कहते हैं।
उपयोगी कला किसे कहते हैं? जो कलाएं मानव के व्यापारिक जीवन से संबंधित हो, जो कलाएं मानव के व्यवहारिक जीवन से संबंधित हैं उसे क्या कहते हैं? उपयोगी कला कहते हैं। जैसे क्या हो गया, बढ़ईगिरी, छपाई, पोस्टर, ये सब क्या है? ये सब उपयोगी कला है। फिर बात होती है कि उपयोगी कला को यूरोप में उदार कलाएं कहा जाता है। किसको? यूरोप में उदार कलाएं कहा जाता है। तो ऑप्शन प्रश्न संख्या तीन का सही ऑप्शन है option number B. Next question, कौन सी रूपप्रद कला नहीं है? कौन सी रूपप्रद कला नहीं है? तो ये कौन सी नहीं है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि सी, संगीत कला। कौन सी? ऑप्शन नंबर सी, संगीत कला। नेक्स्ट क्वेश्चन, भित्ति चित्रण किस पर किया जाता है? भित्ति चित्रण किस पर किया जाता है? तो ये किस पे किया जाता है? तो ये है ऑप्शन नंबर ए जो कि दीवार पर किया जाता है। किस पे? ये दीवार पर भित्ति चित्रण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूक भी जिसका रसास्वादन कर ले वह कला है, यह उक्ति किसमें उल्लिखित है? यह उक्ति किसमें उल्लिखित है? तो ये किसमें है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि ए, शुक्र नीति। इसमें ऑप्शन नंबर ए जो कि शुक्र नीति में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामायण में उल्लिखित सीता का स्वर्ण प्रतिमा किस शिल्पी ने बनाई थी? तो रामायण में उल्लेखित सीता की स्वर्ण प्रतिमा किस शिल्पी ने बनाई थी? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि बी, मैं नामक शिल्पी ने बनाए थे। किसने? मैं नामक शिल्पी ने बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रमाण निर्धारण में ताल या इकाई क्या है? प्रमाण निर्धारण में ताल या इकाई क्या है? तो ये क्या है? ताल क्या है? तो ये है ताल एक सिर है। क्या है? ताल एक सिर है। ऑप्शन नंबर जो कि डी सही है। क्या है? ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कामसूत्र में चित्रकला को किस नाम से संबोधन किया गया है? तो ये किस नाम से संबोधन किया गया है? तो किस नाम से किया गया है? तो ये है ऑप्शन नंबर ए जो कि आलेख के नाम से किया गया है। किस नाम से? तो आलेख नाम से किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी एक भारतीय सौंदर्य शास्त्री का नाम बताइए। किसी एक भारतीय सौंदर्य शास्त्री का नाम बताइए। तो क्या नाम है? ये है ऑप्शन नंबर जो कि डी, डॉक्टर राधा कृष्णन। कौन क्या है? Doctor Radha Krishnan. Next question, आंख में तंतुरंग का अनुभव करते हैं उसका नाम क्या है? तो उसका नाम क्या है? तो ये है ऑप्शन नंबर सी, रोड्स व कोन्स। क्या है? रोड्स व कोन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, सहयोग कितने प्रकार का होता है? सहयोग कितने प्रकार का होता है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि सी, दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? तो ये दो प्रकार का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि दर्शक की दृष्टि एक में ऊपर से एक में से ऊपर है और उसे मेज की दो साइडें देखनी देख रही है तो इस स्थिति में कितने अदृश्य बिंदु होंगे? तो कितने अदृश्य बिंदु होंगे? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि डी, दो अदृश्य बिंदु होंगे। कितने? दो अदृश्य बिंदु होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, दर्शक को घन के कितने तल दिखाई देते हैं? दर्शक को घन के कितने तल दिखाई देते हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर बी, तीन तल, तीन तल। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुअर्कन का प्रमुख गुण है। अनुअर्कन का प्रमुख गुण है, तो इनका प्रमुख गुण क्या है? तो ये है ऑप्शन नंबर ए, द्विआयामी आयामी रूप। क्या है? द्विआयामी रूप। नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्रण के समय अलसी का तेल तथा तारपेंटाइन का अनुपात कितना उचित है? तो इनमें कितना उचित है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि डी, पचास प्रतिशत। क्या है? पचास पचास प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, कागज को सिकुड़न से बचाने के लिए चित्रण करते समय कागज को गीला करके बोर्ड पर कागज की ब्राउन टेप से चिपकाया जाता है, जिसे माउंटिंग कहा जाता है। यह किस पर लागू होता है? तो यह किस पर लागू होता है? तो ये है ऑप्शन नंबर ए, जल रंग में। किसमें? ऑप्शन नंबर ए, जल रंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमि बंधन की दो क्रियाएं हैं। भूमि बंधन की दो क्रियाएं हैं, तो दो क्रियाएं कौन कौन सी हैं? तो वो है ऑप्शन नंबर ए, साइजिंग व प्राइमिंग। कौन कौन सी? साइजिंग व प्राइमिंग।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सैनग्यून ड्राइंग प्रचलित कब हुई? सैनग्यून ड्राइंग प्रचलित कब हुई? तो ये कब हुई? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि बी चौदहवीं शताब्दी में। कब? ऑप्शन नंबर बी चौदहवीं शताब्दी में प्रचलित हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ही कोट में संपूर्ण चित्र को पूर्ण करना कहलाता है, तो क्या कहलाता है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि सी आला प्राइमा। क्या है? ऑप्शन नंबर सी आला प्राइमा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंग्लैंड में फेवर ने पेंसिल कंपनी कब स्थापित की थी? इंग्लैंड में फेवर ने पेंसिल कंपनी कब स्थापित की थी? तो ये कब की थी? तो ये है ऑप्शन नंबर डी सत्रह सौ इकसठ में। कब? सत्रह सौ इकसठ में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिम्बारो को जापान में क्या कहा जाता है? सिम्बारो को जापान में क्या कहा जाता है? क्या ये है ऑप्शन नंबर जो कि ए टाई एंड टाई। क्या टाई एंड टाई कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी ग्राफिक विद्या नहीं है? ग्राफिक विद्या नहीं है तो कौन सी नहीं है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि डी ब्लोन ब्लास्ट्स। कौन? Option number D blown blasts. Next question, एक से अधिक माध्यम का एक साथ एक ही चित्रों का प्रयोग करना कहलाता है, तो क्या कहलाता है? तो ये है ऑप्शन नंबर बी मिश्रित माध्यम। क्या है? ऑप्शन नंबर बी मिश्रित माध्यम। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूर्ति निर्माण हेतु किस प्रकार की मिट्टी उपयुक्त होती है? तो ये किस प्रकार की मिट्टी उपयुक्त होती है? तो ये है ऑप्शन नंबर ए चिकनी व एवं लचीली। इसकी चिकनी एवं लचीली। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिजाइन की छपाई के लिए लेजर किरणों का प्रयोग होता है, तो किसमें लेजर किरणों का प्रयोग होता है? तो ये है option number B laser printer में। किसमें? लेजर प्रिंटर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विभिन्न टूल द्वारा मनचाहा डिजाइन बनाया जा सकता है, तो ये किसमें बनाया जा सकता है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि डी कोरल ड्रा में। किसमें? कोरल ड्रा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रथम समाचार पत्र 1777 में किस नाम से प्रकाशित हुआ? तो ये किस नाम से प्रकाशित होता है? तो ये है option number B Bombay Courier. कौन सा? Option number B Bombay Courier. Next question, offset दो शब्दों ऑफ और सेट की संयुक्त रूप है। सेट का अर्थ तारतम्य में व्यवस्थित करना, और बताइए आपका अर्थ क्या है? आपका अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ क्या है? तो ये है ऑप्शन नंबर बी उल्टा करना। क्या है? ऑप्शन नंबर बी उल्टा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑफसेट प्रिंटिंग को दूसरे नाम से भी जाना जाता है। तो दूसरे नाम से किस नाम से जाना जाता है? तो ये है option number C planography printing. किस नाम से? प्लेनोग्राफी प्रिंटिंग के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्लेक्सोग्राफी एक प्रकार की है। फ्लेक्सोग्राफी एक प्रकार की है, तो ये किस प्रकार की है? तो ये है option number B relief printing. किसकी? Option number B relief printing. Next question, कच्चे माल को सफेद करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये है option number A bleaching powder का। किसका? Option number A bleaching powder का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बांस की लुगदी से बने कागज को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? तो ये है option number D packing paper. क्या कहते हैं? Packing paper. Next question, समानांतर रेखाएं खींचने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो ये किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो ये है option number B set square का। किसका? सेट स्क्वायर का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, फोटो का अर्थ होता है। फोटो का अर्थ होता है, तो इसका अर्थ क्या होता है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि डी प्रकाश। क्या है? ऑप्शन नंबर डी जो कि प्रकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिजिटल फोटोग्राफी का प्रयोग कब हुआ? डिजिटल फोटोग्राफी का प्रयोग कब हुआ? तो इसका प्रयोग कब होता है? तो ये है ऑप्शन नंबर बी बीसवीं शताब्दी में। ऑप्शन नंबर ए बीसवीं शताब्दी में होता है। तब ऑप्शन नंबर जो कि ए सही है, बीसवीं शताब्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सर्वप्रथम अठारह सौ उनचास में पहले स्टूडियो की नींव डाली गई थी। तो पहले स्टूडियो की नींव कहाँ डाली गई थी? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि सी, कोलकाता में। कहाँ पे? ऑप्शन नंबर सी, कोलकाता में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सन में क्रिस्टल पैलेस में लगी आग से अजंता की सभी प्रतिलिपियां खाक हो गई थी? तो अजंता में लगी, अजंता क्रिस्टल पैलेस में आग लगी थी जो कि अजंता की सभी प्रतिलिपियां खाक हो गई थी। तो ये किस सन में थी? तो ये है ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ छाछठ में। कब? ऑप्शन नंबर जो कि बी अठारह सौ छाछठ में जो कि सारी लिपियां वो हो गई थी। बात करते हैं अजंता की। तो देखिए अजंता की गुफाएं सबसे पहले स्थित कहाँ है? तो अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में, कहाँ पे? महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है। फिर बात होती है कि अजंता के भित्ति चित्र से पहले किस गुफा में चित्रण हो, हो चुका था? तो ये किस गुफा में सबसे पहले चित्रण हो चुका था? तो ये था जोगी मारा। कौन सा? जोगी मारा की गुफाओं में अजंता से पहले चित्रण हो चुका था। फिर बात होती है कि अजंता की गुफा को सबसे पहले किसने देखा था? तो सबसे पहले इन किसने देखा था? तो ह्वेन सांग ने देखा था। किसने? ह्वेन सांग ने देखा था। अगर खोज की बात की जाए अजंता की, तो जॉन स्मिथ ने 28 अप्रैल 1819 ईस्वी को अजंता की खोज की थी। कब? 28 अप्रैल 1819 में। अगर बात करते हैं अजंता का नामकरण कब हुआ, तो इनका नाम था अजंता या अजिंठा नाम था। अगर बात होती है कि इनकी अनुकृति सर्वप्रथम किस अंग्रेज चित्रकार द्वारा बनाई गई थी, तो रॉबर्ट गिल के द्वारा बनाई गई थी। किसके द्वारा? रॉबर्ट गिल के द्वारा बनाई गई थी। फिर बात होती है कि अजंता में भित्ति चित्रों की रचना किस राजवंश के शासन का शासन काल में हुई है, तो ये किस राजवंश के शासन काल में हुई है? तो ये गुप्त काल के समय में हुई है। अगर बात करें कि सब अजंता की चित्रकला किस काल से संबंधित है, तो ये सातवाहन और गुप्त काल से संबंधित है। लेकिन गुप्त वंश में सर्वश्रेष्ठ चित्रांकन का कार्य अजंता में हुआ। किसमें? अजंता में हुआ। अगर बात करते हैं अजंता कितने कितने वर्षों में बन के तैयार हुई, तो ये कब कितने वर्षों में? तो 850 वर्षों में बनकर तैयार होती है।
कितने वर्ष लगते हैं? तो टोटल 850 वर्ष लगते हैं। बात होती है कि सबसे प्राचीन चित्र अजंता के किस गुफा में है? तो ये है गुफा संख्या नौ व गुफा संख्या दस में। किसमें? गुफा संख्या नौ व गुफा संख्या दस में सबसे प्राचीन चित्र पाए जाते हैं। बात अगर बात करें कि सबसे बाद में कौन सी गुफा चित्रित होती है, तो सबसे बाद में कौन सी गुफा चित्रित होती है, तो है पहली गुफा। कौन सी है? पहली गुफा जो कि सबसे बाद में चित्रित होती है। लारा तारा ला, लामा तारानाथ की पुस्तक है कि भारतवर्ष में बौद्ध धर्म का इतिहास के लेखक ही तारा नाथ हैं। फिर बात होती है कि बौद्ध चित्रकला की जिन तीन शैलियों का वर्णन किया गया है वो कौन कौन सी थी, तो है देव शैली, नाग शैली और यक्ष शैली। देव शैली, नाग शैली, यक्ष शैली। फिर अजंता में कितने प्रकार की गुफा है, तो दो प्रकार की गुफा है, बिहार और चैत्य। बिहार और चैत्य। बिहार को क्या कहा जाता है, तो बिहार को बौद्ध भिक्षुओं का आवास गृह कहा जाता है। क्या कहा जाता है, तो बौद्ध भिक्षुओं के आवास गृह को बिहार कहा जाता है और उपासना स्थल को चैत्य कहा जाता है। क्या कहा जाता है? चैत्य कहा जाता है। उपासना स्थल कहिए या पूजा गृह कहिए, इसे चैत्य के नाम से जाना जाता है। फिर बात होती है कि अजंता में कुल कितनी गुफा हैं, तो अजंता में कुल तीस गुफाएं हैं। कितनी? टोटल तीस गुफाएं हैं, जो कि किस किस विषय पे संबंधित है, तो ये बौद्ध धर्म के जातक कथाओं पर संबंधित हैं। किस पे? जातक कथाओं पे संबंधित हैं। टोटल कितने चित्रण है, तो पाँच सौ सैतालीस चित्र यहाँ पे हैं। कितने? पाँच सौ सैतालीस चित्रण है। अगर बात करें जातक कथा की भाषा क्या है, तो यह पाली है। और जातक कथा है क्या, तो ये बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाएं हैं। क्या है? बुद्ध के पूर्व जन्म की कथा को जातक कहा जाता है। बात होती है कि अजंता के चित्र संबंधित किससे थे, तो अभी हम बता दिए हैं कि बुद्ध से संबंधित थे। आइए अजंता के प्रमुख चित्रणों की हम बात करते हैं। देखिए हंस जातक, हंस जातक कहाँ से मिलता है, तो गुफा संख्या सत्रह से आपको हंस जातक, शिवी जातक, राहुल समर्पण, विश्वांतर जातक, श्रृंगार करती राजकुमारी खंभे के ऊपर, छदंत जातक, माता पुत्र, श्याम जातक, ये सब गुफा नंबर सत्रह से आपको मिलते हैं। और बात होती है गुफा नंबर सोलह से कौन कौन सा, तो मरती हुई राजकुमारी जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, ये लगभग पूछा जाता है हमेशा हर हर tgt pgt में या केवीएस का हो, तो ये क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलता है कि मरती हुई राजकुमारी किस गुफा में है। तो ये है गुफा नंबर सोलह में, गुफा नंबर सोलह में मरती हुई राजकुमारी, बुद्ध उपदेश और बुद्ध की पाठशाला, ये गुफा संख्या 16 में है। अगर बात होती है कि गुफा संख्या दो में क्या क्या मिलता है तो प्राणों की भिक्षा, शांतिवादक जातक, सर्वनाश, बुद्ध जन्म, माया देवी का स्वप्न, सुनहरे मृग द्वारा धर्मोपदेश और सहस्त्र बुद्ध। कौन कौन से? सहस्त्र बुद्ध। तो गुफा संख्या एक में कौन कौन सा है? तो मार विजय, पदम पाड़ी बोधिसत्व, राज दरबार में ईरानी दूत, ये सब आपको गुफा संख्या एक में मिलते हैं। और गुफा संख्या दस में भी छदंत जातक की भी कहानियां मिलती हैं। और गुफा संख्या छब्बीस में क्या होता है? तो ये है मार विजय मूर्ति, जो कि महापरिनिर्वाण मूर्ति, जो कि गुफा संख्या हमको सोलह से ही मिलती है। अगर बात होती है कि चित्रकला, मूर्तिकला और वास्तुकला का संगम एक साथ कहाँ पे दिखाई होता है, दिखाई देता है, तो ये हमको अजंता में दिखाई देता है। कहाँ पे? अजंता में दिखाई देता है। अजंता में 1908 में क्या होता है? 1908 में क्यूरेटर की नियुक्ति होती है। किसकी? क्यूरेटर की नियुक्ति होती है। अजंता से एलोरा की दूरी कितनी है? तो ये 100 किलोमीटर है। कितनी? टोटल 100 किलोमीटर अजंता से एलोरा की दूरी है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, 1855 में मुंबई में फोटोग्राफिक फोटोग्राफिक सोसाइटी की स्थापना हुई, जिसमें सदस्य थे, जिसमें सदस्य थे। तो टोटल कितने सदस्य थे? तो ये है ऑप्शन नंबर बी, 100 सदस्य थे। कितने? टोटल 100 सदस्य थे। Next question, Bengal photographic society की स्थापना की गई थी, तो इसकी स्थापना कब की गई थी? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि डी, अठारह सौ छप्पन में। कब की गई थी? तो अठारह सौ छप्पन में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कैमरे में फिल्म के स्थान पर फ्लॉपी डिस्क का प्रयोग किया जाता है? तो ये किसमें किया जाता है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि ए, डिजिटल कैमरा। कौन सा है? तो ए डिजिटल कैमरा जो कि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रात्रि में रोशनी कम होने पर प्रयोग किया जाता है। तो रात्रि में रोशनी कम होने पर प्रयोग किया जाता है, तो किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि ए, फ्लैश का। किसमें? ऑप्शन नंबर ए, फ्लैश का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैमरे के लेंस पर सीधे पड़ने वाले अनावश्यक प्रकाश को रोकने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये है option number B lens hood का। किसका? Option number B lens hood का। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वप्रथम किस स्थल से पाषाणकालीन औजार मिला है? तो सर्वप्रथम किस स्थल से पाषाणकालीन औजार मिला है? तो ये कहाँ से मिला है? तो ये है ऑप्शन नंबर ए पल्लावरम से। कहाँ से? ऑप्शन नंबर ए पल्लावरम से हमको सर्वप्रथम पाषाणकालीन पाषाणकालीन औजार मिलते हैं। कहाँ से? पल्लावरम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, पत्थर, हड्डी और लकड़ी के मोटे व भद्दे औजार एवं हथियार बनते थे। तो किससे बनते थे? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि सी पूरा पाषाण काल में। कब? पूरा पाषाण काल में बनते थे। तो बात करते हैं, देखिए पाषाण काल की बात हम करते हैं तो इसके पूर्व पाषाण काल कब से है, कब तक है? तो तीन तीस हजार ईसा पूर्व से पच्चीस हजार ईसा पूर्व को पूर्व पाषाण काल कहा जाता है। कब से? तीस हजार ईसा पूर्व से पच्चीस हजार ईसा पूर्व को तक पूर्ण पाषाण काल कहा जाता है। बात होती है मध्य पाषाण काल की, तो मध्य पाषाण काल पच्चीस हजार ईसा पूर्व से दस हजार ईसा पूर्व तक का काल मध्य पाषाण काल होता है। फिर नव पाषाण काल आता है तीसरे पे आपका, तो नव पाषाण काल की बात करते हैं तो ये दस हजार ईसा पूर्व से पाँच या तीन हजार ईसा पूर्व तक नव पाषाण का काल होता है। तो बात होती है कि पूर्व पाषाण काल, तो देखिए इस युग में क्या होता है कि आदि मानव प्रकृति निर्मित गुफाओं में रहते थे। कहाँ पे? प्रकृति निर्मित गुफाओं में रहते थे। इन गुफाओं को लोक भाषा में आज भी दरी कहते हैं। जैसे आप देख लीजिए लखनिया दरी, मिर्जापुर का कहाँ पे लखनिया दरी। इस युग में क्या होता था कि मानव किसी भी प्रकार की भवन संरचना से अनभिज्ञ था। क्या था? किसी भी प्रकार से भवन संरचना से अनभिज्ञ था। केवल क्या करते थे कि मोटे व भद्दे औजार एवं हथियार बनाता था। कहाँ पे? मोटे भद्दे व औजार हथियार बनाता था। अगर इस युग के अवशेष की भारत में बहुत कम प्राप्त होते हैं और जो भी साक्ष्य उपलब्ध है वो अधिकांश कहाँ पे हमको मिलता है? तो वह अधिकांश दक्षिण भारत में मिलता है। कहाँ पे? दक्षिण भारत में मिलता है। बात होती है कि भारत में सर्वप्रथम रॉबर्ट ब्रूसफुट नामक एक अंग्रेज भूवैज्ञानिक एवं पुरातत्ववेत्ता ने प्रस्तर युग के औजार की खोज कहाँ पे? अठारह में, कब? अठारह में मद्रास के समीप पल्लावरम नामक स्थान पर की थे। कब? अठारह में मद्रास के समीप पल्लावरम नामक स्थान पर किए थे। फिर इस काल में मूलतः क्या होता है कि क्वार्टजाइट पत्थर का प्रयोग करते थे ये लोग। किसका प्रयोग? पत्थर का प्रयोग करते थे। इस युग का मनुष्य क्वार्टजाइट मनुष्य के रूप में पुकारा गया। किसमें? मनुष्य के रूप में पुकारा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के अंतर्गत वह कौन सा स्थान है जो महादेव पर्वत श्रृंखला में अवस्थित है? तो महादेव पर्वत श्रृंखला में अवस्थित है तो कौन सा है? तो वो है ऑप्शन नंबर जो कि ए पंचमढ़ी। कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए जो कि पंचमढ़ी है। कौन सा? पंचमढ़ी जो कि वहां पे आपका महादेव पर्वत श्रृंखला में अवस्थित है। अगर बात होती है कि पंचमढ़ी की खोज किसने किया था, तो किसने किया था? तो ये है डी एच गार्डन। किसने? डी एच गार्डन ने 1936 में यहाँ के चित्रों का विवरण दिया था। किसे क्या? 1836 में डी एच गार्डन ने यहाँ के चित्रों का विवरण दिया था। अगर बात करें कि सर्वप्रथम जानकारी चित्रों से कौन देते हैं, तो जी आर हंटर 1932 में Congress of the pre and historical science में दिए थे। किसमें दिए थे? तो पहले पंचमढ़ी जी डी एच गार्डन से पहले कौन था? तो जी आर हंटर 1932 में ही Congress of the pre and historical sciences में दे चुके थे। तो बात होती है कि पंचमढ़ी की। पंचमढ़ी जो कि भोपाल से कितनी दूरी पे है? तो लगभग 70 किलोमीटर की दूरी पर है। किसमें? 70 किलोमीटर की दूरी पर क्या है? एक, एक हिल स्टेशन है। क्या है? एक हिल स्टेशन है के रूप में ये विख्यात है। फिर महादेव पर्वत में स्थित यहाँ कोई पाँच मील के घेरे में लगभग 25 के करीब दरिया या गुफाएं हैं। क्या है? दरिया या गुफाएं हैं। अगर बात करते हैं कि पुत्री के सहारे ही इस क्षेत्र की प्रसिद्ध शैलाश्रय गुफाओं तक पहुंचा जा सकता है। यहाँ अवस्थित डोरोको द्वीप, लसखरिया को सोनभद्रा, जम्बूद्वीप, नींबू भोज, बनिया बेरी, नाकिया, झलाई, इमली खोह, भाड़ादेव और महादेव बाजार यहाँ इत्यादि से अनेक चित्रित शैलाश्रय तथा गुफाएं प्राप्त हैं। अगर जम्बूद्वीप की बात करते हैं तो जम्बूद्वीप शैलाश्रय संख्या सात से मधुमक्खी को हटाकर मधु संचय करने का दृश्य अंकित किया गया है।
क्या किया गया है? तो यहाँ पे मधुमक्खियों को हटाकर मधु संचय करने का जो दृश्य है वो अंकित किया गया है। अगर बात करते हैं यहाँ पे जो चित्रण बना है वो लगभग ज़्यादा से ज़्यादा ये सफ़ेद रंग में ही बना है। यहाँ पे रंग, सफ़ेद रंग में बना है। यहाँ से मटमैले सफ़ेद रंग के एक कांटेदार जीव जिसे शाही और उसका सामना करते हुए एक निस्वस्त्र आदमी का चित्र भी प्राप्त हुआ है। यहाँ से हमको क्या मिलता है? नृत्य वादन का भी एक चित्रण मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन युग में मानव द्वारा चित्र बनाने का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इनका मुख्य उद्देश्य क्या था? तो ये है ऑप्शन नंबर ए, हृदयगत भय को शांत करना। क्या? हृदय, हृदयगत भय को शांत करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुफा चित्र में किस भावना से चित्र बनाए गए हैं? तो ये किस भावना से चित्र बनाए गए हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर डी, आध्यात्मिक भावना से। किससे? ऑप्शन नंबर डी, आध्यात्मिक भावना से। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंदसौर जिले के किस स्थान पर गुफाएं स्थित हैं? तो किस स्थान पे गुफाएं स्थित हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर डी, मोरी। क्या है? Option number D, Mori. Next question, Pachmarhi अवस्थित है, पचमढ़ी अवस्थित है तो कहाँ अवस्थित है? ये है ऑप्शन नंबर डी, महादेव पर्वत श्रृंखला में। कहाँ पे? महादेव पर्वत श्रृंखला में। नेक्स्ट क्वेश्चन, महादेव बाजार में विशालकाय चित्र किसका प्राप्त हुआ है? तो विशालकाय चित्र किसका प्राप्त हुआ है? ये है ऑप्शन नंबर सी, जो कि बकरी का, इसके बकरी का प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पचमढ़ी क्षेत्र में, पचमढ़ी क्षेत्र के चित्र में कितनी श्रेणियों में विभक्त है? तो ये कितने श्रेणियों में विभक्त है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि ए, तीन श्रेणियों में विभक्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन, होशंगाबाद किस नदी के तट पर स्थित है? होशंगाबाद किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि ये नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। किस पे? नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमरनाथ ने सन 1913 में किस क्षेत्र के चित्रों का परिचय दिया? तो किस क्षेत्र के चित्रों का परिचय दिया? तो ये है ऑप्शन नंबर सी, सिंघनपुर। कौन सा? Option number C, Singhanpur. Next question, उत्तर पाषाणकालीन अस्थि निर्मित मातृदेवी की प्रतिमा प्राप्त हुई है, तो ये कहाँ से प्राप्त हुई है? तो ये है ऑप्शन नंबर सी, लोहदा से कहाँ से? ऑप्शन नंबर सी जो कि लोहदा से। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रागैतिहासिक काल के चित्रों में किसका मार्गदर्शन होते हैं? तो किसके चित्रों के मार्गदर्शन होते हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर डी ज्यामिति एवं अलंकारिका, अलंकारिता के। किसके? ज्यामिति एवं अलंकारिता के। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे बड़ी ताम्रनिधि कहाँ मिली है? तो सबसे बड़ी ताम्रनिधि कहाँ मिली है? तो ये है option number A Mungeriya, Madhya Pradesh. कहाँ से? मुंगेरिया, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1973 के हैकेट महोदय ने नर्मदा के किनारे मुत्रा नामक स्थान से क्या प्राप्त किया? तो इन्होंने क्या प्राप्त किया? तो ये है ऑप्शन नंबर सी हस्त कुठार। क्या है? ऑप्शन नंबर सी हस्त कुठार। नेक्स्ट क्वेश्चन, बागौर से चिन्ह प्राप्त हुए हैं। बागौर से चिन्ह प्राप्त हुए हैं तो प्राप्त हुए हैं तो कौन से? ये है ऑप्शन नंबर ए मध्य पाषाण कालीन सभ्यता के। किसके? मध्य का पाषाण कालीन सभ्यता के। नेक्स्ट क्वेश्चन, चट्टानों को काटकर मंदिर बनाने का कार्य किस शताब्दी में प्रचलित था? तो किस शताब्दी में प्रचलित था? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि ए दूसरी शताब्दी में प्रचलित था। किसमें? दूसरी शताब्दी में प्रचलित था। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण भारत के किस स्थान पर शैल चित्र प्राप्त हुए हैं? तो किस स्थान पर शैल चित्र प्राप्त हुए हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर सी संयम कल्लू। किसमें? संयम कल्लू। नेक्स्ट क्वेश्चन, शैलाश्रय की दीवारों पर अंकित एक घेरे में चार गतिशील मानव आकृतियों का रेखांकन बड़े मोहक ढंग से किस जगह हुए हैं? तो किस जगह हुए हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर सी कबरा पहाड़ में। कबरा पहाड़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, चक्रधरपुर की गुफाएं किस राज्य में हैं? तो चक्रधरपुर की गुफाएं किस राज्य में हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर बी बिहार राज्य में है। किसमें? बिहार राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में प्रागैतिहासिक काल के चित्र कहाँ से पाए गए हैं? तो ये कहाँ से पाए गए हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर ए मिर्जापुर से। कहाँ से? ऑप्शन नंबर ए जो कि मिर्जापुर से पाए गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधुवासी किस धातु से अनजान थे? तो सिंधुवासी किस धातु से अनजान थे? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि डी, लोहा धातु से अनजान थे। किस धातु से? तो लोहा धातु से अनजान थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्यतः सिंधुवासी किस पशु से अपरिचित थे? तो ये किस पशु से अपरिचित थे? तो ये है ऑप्शन नंबर ए, घोड़ा से। किससे? ऑप्शन नंबर ए जो कि घोड़ा से। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता का विस्तार लगभग कितने वर्ग किमी में था? तो कितने वर्ग किमी में था? तो ये है ऑप्शन नंबर ए, तेरह लाख वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, लौह प्रयोक्ता संस्कृति के अंतर्गत लोहे से निर्मित कौन सी वस्तु प्राप्त नहीं हुई है? तो कौन सी प्राप्त नहीं हुई है? तो ये है ऑप्शन नंबर सी जो कि हल। क्या है? ऑप्शन नंबर सी जो कि हल प्राप्त नहीं हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति किस धातु की बनी है? तो ये किस धातु की बनी है? तो ये है ऑप्शन नंबर सी, कांसा धातु की बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधुवासी किस वृक्ष की पूजा करते थे? तो सिंधुवासी किस वृक्ष की पूजा करते थे? तो ये है ऑप्शन नंबर ए, पीपल की। किसकी? ऑप्शन नंबर ए, पीपल की। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो ये है ऑप्शन नंबर बी, मृतकों का टीला। क्या है? मृतकों का टीला। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता के सबसे बड़े शिलालेख में कितने अक्षर हैं? तो कितने अक्षर हैं? तो कितने हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि सी, पंद्रह अक्षर हैं। कितने? पंद्रह अक्षर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचतंत्र में लिखित धूर्त लोमड़ी की कहानी को प्रस्तुत करती चित्रकारी वाला मर्तवर्मन वान कहाँ मिला है? तो ये कहाँ से मिलता है हमको? तो ये है ऑप्शन नंबर ए, लोथल से। कहाँ से? ऑप्शन नंबर ए, लोथल से। नेक्स्ट क्वेश्चन, सैंधव सभ्यता में निम्नलिखित में से किस वस्त्र का उल्लेख मिलते हैं? तो किस वस्त्र का उल्लेख मिलता है? तो ये है ऑप्शन नंबर बी, सूती का। किसका? ऑप्शन नंबर बी जो कि सूती का। नेक्स्ट क्वेश्चन, सैंधव अवशेष में किस स्थल से पीतल की बनी बत्तख मिली है? किस स्थल से हमको बनी पीतल की बत्तख मिली है? तो ये है ऑप्शन नंबर बी, चन्हूदड़ों से। कहाँ से? ऑप्शन नंबर बी, चन्हूदड़ों से। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता में कुम्हारों के भट्ठे के अवशेष मिले हैं।
कुम्हारों के भट्ठे के अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर ए मोहनजोदड़ो। क्या है? Option number A Mohenjodaro. Next question, Harappa के पतन के पश्चात उदय हुआ। हड़प्पा के पतन के पश्चात उदय हुआ, तो किसका उदय हुआ? तो ये ऑप्शन नंबर डी जो कि उपयुक्त सभी, कब्रिस्तान की संस्कृति, झूकर संस्कृति, झांगर संस्कृति, तो उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांची के स्तूप में अस्थियां रखी हुई हैं। सांची के स्तूप में अस्थियां रखी हुई हैं, तो किसकी अस्थियां हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि ए और बी दोनों की, ए और बी दोनों की, महाभोगलायन की और सारिका पुता की। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक के किस अभिलेख पर मयूर की आकृति है? किस किस अभिलेख पे इनकी मयूर की आकृति है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि ए नंदगढ़। क्या है? ऑप्शन नंबर ए जो कि नंदगढ़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्तूप के माथे पर किसकी छतरी बनाई जाती है? स्तूप के माथे पर किसकी छतरी बनाई जाती थी? तो ये है ऑप्शन नंबर ए जो कि लकड़ी की। किसकी? ऑप्शन नंबर ए लकड़ी की। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांची के स्तूप का निर्माण कब प्रारंभ हुआ? सांची के स्तूप का निर्माण कब प्रारंभ हुआ? तो ये कब हुआ? तो ये है ऑप्शन नंबर सी तृतीय शताब्दी में। कब? तृतीय शताब्दी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुल्तानगंज से प्राप्त बुद्ध प्रतिमा किससे निर्मित है? तो ये किससे निर्मित है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि बी तांबा से। किससे? ऑप्शन नंबर बी तांबा से। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाङ्मय और कला के चहेते कौन से राजा थे? तो ये कौन से राजा थे? तो ये है ऑप्शन नंबर ए चंद्रगुप्त। कौन थे? Option number A Chandragupta. Next question, Bharhut का स्तूप किस जिले में है? भरहुत का स्तूप किस जिले में है? तो ये किस जिले में है? तो ये है ऑप्शन नंबर सी नागौद में। किसमें? ऑप्शन नंबर सी नागौद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्ध के जन्म के प्रतीक को किस रूप में बनाया गया है? तो किस रूप में बनाया गया है? तो ये है ऑप्शन नंबर बी जो कि कमल। क्या है? ऑप्शन नंबर बी कमल। नेक्स्ट क्वेश्चन, मथुरा के केशव देव का मंदिर कितनी बार विध्वंस हुआ है? तो कितनी बार विध्वंस हुआ है? तो ये है ऑप्शन नंबर सी तीन बार। कितना? ऑप्शन नंबर सी तीन बार।
नेक्स्ट क्वेश्चन, बौद्ध पुस्तकें किस पर लिखी गई हैं? तो बौद्ध पुस्तकें किस पे लिखी गई हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि सी, ताम्रपत्र पे। किस पे? ऑप्शन नंबर सी, ताम्रपत्र पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कनिष्क के समय में एक नवीन कला का जन्म हुआ, उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर बी, गांधार कला। क्या है? ऑप्शन नंबर बी, गांधार कला। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमरा और नचना कुठार में शिव एवं पार्वती के मंदिर का निर्माण हुआ है, तो किस काल में हुआ है? तो ये है ऑप्शन नंबर डी, गुप्त काल में। इसमें गुप्त काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोककालीन स्तंभों की ऊंचाई औसत कितनी है? तो कितनी है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि डी, 40 से 50 फीट। कितनी? 40 से 50 फीट। नेक्स्ट क्वेश्चन, कनिष्क द्वारा निर्मित पेशावर स्तूप की ऊंचाई क्या है? तो पेशावर स्तूप की ऊंचाई क्या है? ये है ऑप्शन नंबर ए, 400 फीट। क्या है? ऑप्शन नंबर ए, 400 फीट। नेक्स्ट क्वेश्चन, मथुरा शिल्पों को किससे बनाया गया? मथुरा शिल्पों को किससे बनाया गया? तो ये है ऑप्शन नंबर बी, रेतीली पत्थर से। किससे? रेतीली पत्थर से। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या से प्राप्त एक स्तंभ की ऊंचाई कितनी है? तो एक स्तंभ की ऊंचाई कितनी है? तो ये है ऑप्शन नंबर सी, 50 फीट। कितनी है? ऑप्शन नंबर ए, 50 फीट। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह स्तंभ भारी भरकम होते हुए भी दर्शनीय क्यों है? तो ये दर्शनीय क्यों है? तो ये है ऑप्शन नंबर सी, चिकना। क्या है? चिकना। नेक्स्ट क्वेश्चन, तोरण व प्रवेश द्वार की कमानी और रेलिंग्स बनावट के लिए किसका प्रयोग किया गया है? तो किसका प्रयोग किया गया है? यह है ऑप्शन नंबर ए, प्रस्तर का। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्तंभों की कतारों वाली गुफाएं कहाँ मिली है? तो ये कहाँ मिली है? तो ये है ऑप्शन नंबर ए, नासिक में। कहाँ पे? ऑप्शन नंबर ए, नासिक में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मथुरा की स्त्रियों के शिल्प कैसे लगते हैं? तो ये कैसे लगते हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर सी, सुडौल। कैसे? सुडौल। नेक्स्ट क्वेश्चन, मथुरा के शिल्पकार किस आकार के शिल्प बनाते हैं? तो किस आकार के शिल्प बनाते हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर सी, जो कि विशाल। किसके? ऑप्शन नंबर सी, जो कि विशाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, मथुरा कला में किन कला मूल्यों का समन्वय हुआ है? तो किस कला मूल्यों का समन्वय हुआ है? तो ये है ऑप्शन नंबर सी, ग्रीक कला का समन्वय हुआ है। किसका?
ग्रीक कला का समन्वय हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमरावती के खंडित स्तूप के टूटे हुए हिस्से किस म्यूजियम में आज भी सुरक्षित हैं? तो किस म्यूजियम में आज भी सुरक्षित हैं? तो ये है option number A Madras museum. इसमें Madras museum. Next question, Nagarjuni गुफाएं निर्मित की गई हैं। नागार्जुनी गुफाएं निर्मित की गई हैं किसके द्वारा? ये है ऑप्शन नंबर ए दशरथ के द्वारा। किसके द्वारा? दशरथ के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भीतरगांव मंदिर में गुप्तकालीन ईंटों का उपयोग हुआ है, यह स्थान बताओ जहां पर स्थित है। तो यह कहाँ पे स्थित है? तो ये है ऑप्शन नंबर ए कानपुर। कहाँ पे? कानपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीता बोंगरा का महत्व है। सीता बोंगरा का महत्व है, इसका क्या महत्व है? तो ये है ऑप्शन नंबर डी नाट्यशाला के लिए है। इसके लिए नाट्यशाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाघ गुफा में रंगमहल किस नंबर की गुफा है? तो ये किस नंबर की गुफा है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि ए चौथी गुफा है। कौन सी है? चौथी गुफा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ नवासी में सिगरिया के चित्रों की प्रतिलिपि किसने तैयार की थी? तो इसकी प्रतिलिपि किसने तैयार की थी? तो ये है option number D mister Murray. कौन है? Mister Murray. Next question, Chalukya राजा मंगलेश्वर का शिलालेख प्राप्त हुआ, वह किस सन का माना जाता है? तो वह किस सन का माना जाता है? तो ये है ऑप्शन नंबर जो कि बी पाँच सौ अठहत्तर ईस्वी सन का माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बादामी गुफा की खोज का श्रेय किसे प्राप्त है? बादामी गुफा के खोज का श्रेय किसे प्राप्त है? तो ये है option number C Stella Kramrisch को। किसे? स्टेला क्रैमरिस को। नेक्स्ट क्वेश्चन, कांचीपुरम मंदिर में भित्ति चित्रों के अवशेष की खोज किसने की थी? तो किसने की थी? तो ये है option number A professor Durville ने। किसने? प्रोफेसर दुर्विल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिला तंजौर तंजौर के अंतर्गत पुदुकोट्टा पुदुकोट्टा में गुफा स्थित है, तो ये कौन सी गुफा स्थित है? तो ये है ऑप्शन नंबर बी सित्तन वासल। कौन सी? Option number B Sittanavasal. Next question, Ellora Ajanta की गुफाएं कितनी दूर स्थित हैं? तो अजंता से एलोरा की गुफा में कितनी दूर की स्थिति है? तो ये है ऑप्शन नंबर बी 135 किलोमीटर। क्या है? 135 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था?
तो किसने करवाया था? तो ये है ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रकूट राजा कृष्ण ने। किसने? राष्ट्रकूट राजा कृष्ण ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैलाश मंदिर के शिखर की ऊंचाई कितनी है? तो इसके शिखर की ऊंचाई कितनी है? तो ये है ऑप्शन नंबर डी पंचानवे किमी। कितनी है? पंचानवे किमी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया के एलिफेंटा की दूरी कितनी है? तो मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया की एलिफेंटा की दूरी कितनी है? तो ये है ऑप्शन नंबर डी दस किलोमीटर। कितनी? दस किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलिफेंटा गुफा समुद्र से घिरी है तो किससे घिरी है? तो ये चारों ओर समुद्र से घिरी है, option number C. Next question, Elephanta के समीप समुद्र तट पर एक बड़ी मूर्ति थी, तो किसकी मूर्ति थी? तो वो है ऑप्शन नंबर जो कि बी हाथी की। किसकी? ऑप्शन नंबर बी हाथी की। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनन रक्षा संहार तीनों रूपों का घोतक है, तो तीनों रूपों का घोतक है तो कौन सा है? तो ये ऑप्शन नंबर सी त्रिमूर्ति। कौन सा? Option number C Trimurti. Next question, Khajuraho का मंदिर किस जिला में स्थित है? खजुराहो का मंदिर किस जिला में स्थित है? तो ये है ऑप्शन नंबर डी छतरपुर में। कितने? छतरपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, खजुराहो में कुल कितने मंदिर हैं? खजुराहो में कुल कितने मंदिर हैं? तो ये है ऑप्शन नंबर ए तीस मंदिर हैं। कितने? टोटल तीस मंदिर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल गुआ मंदिर किसको समर्पित है? लाल गुआ मंदिर किसको समर्पित है? तो ये है ऑप्शन नंबर बी शिव को। किसको? ऑप्शन नंबर बी शिव को। नेक्स्ट क्वेश्चन, तंजौर के मंदिर में प्रसिद्ध मंदिर कौन सा है? तो प्रसिद्ध मंदिर कौन सा है? तो ये है ऑप्शन नंबर ए बृहदेश्वर मंदिर। कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए बृहदेश्वर मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन, बृहदेश्वर मंदिर की पहली मंजिल की दीवार पर शंकर की कितने मुद्राओं का प्रदर्शन हुआ है? तो कितने मुद्राओं का प्रदर्शन हुआ है? तो ये है ऑप्शन नंबर बी 108 मुद्राओं का प्रदर्शन हुआ है। कितने? 108 मुद्राओं का प्रदर्शन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शैली को रीति कहा जाता है, रीति शब्द किस भाषा का है? रीति शब्द किस भाषा का है? तो ये है ऑप्शन नंबर डी संस्कृत भाषा का है। किसमें? संस्कृत भाषा का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता शैली को किस विद्वान ने बौद्ध कला के नाम से पुकारा है? तो किस विद्वान ने बौद्ध कला के नाम से पुकारा है? तो ये है option number B Percy Brown. कौन है? Option number B Percy Brown. Next question, Ajanta गुफा में अधिकतर नारी अर्धनग्न रूप में चित्रित है। इन चित्रों के दर्शन होते हैं, इन चित्रों के दर्शन होते हैं तो क्या होते हैं? ऑप्शन नंबर सी शालीनता। किसमें? ऑप्शन नंबर सी जो कि शालीनता। आज प्रैक्टिस सेट 43 का लास्ट क्वेश्चन, जातक कथाओं की भाषा क्या थी? जातक कथाओं की भाषा क्या थी? तो ये है ऑप्शन नंबर सी जो कि पाली, पाली भाषा थी। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो वीडियो को शेयर करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे आने वाले आगामी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद।